नमस्कार दोस्तों, Upadhyay Learning Concepts में आपका स्वागत है। आज बेसिक कैलकुलेशन का पार्ट फोर्थ है। आपने अगर पहले तीन पार्ट नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं या आई बटन पर जाके देख सकते हैं। ठीक है, तो वीडियो फोर्थ में भी मैं स्क्वायर की ही बात करूंगा। अभी देखो, मैं बेसिक कैलकुलेशन से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो बनाऊंगा जब तक कि आपकी कैलकुलेशन परफेक्ट नहीं हो जाएगी। ठीक है, क्योंकि कैलकुलेशन का कंपटीशन के एग्जाम में बहुत बड़ा रोल है। चाहे मुझे 50-60 वीडियो क्यों ना बनानी पड़े, लेकिन आपकी कैलकुलेशन को मैं परफेक्ट करा के ही मानूंगा। ठीक है, तो अभी स्क्वायर की बात करेंगे जो 50 के करीबी हैं। ठीक है, 50 से कम हैं, ज़्यादा हैं। वैसे कायदा तो ये कहता है कि आपको 50-60 तक तो स्क्वायर याद होने चाहिए। अगर आपको बेहतर कैलकुलेशन करनी है तो 50 तक के स्क्वायर आपको याद होने चाहिए। ठीक है, चलिए देख लेते हैं। पहला एग्जाम्पल, अगर आपने 45 का स्क्वायर किया है, ये 50 के पास में है, 50 से 5 कम है, जितना कम है उतने का स्क्वायर करना होता है मुझे। इसका इसमें मल्टीप्लाई किया, कितना आया 25। अब देखो ये कितना कम है 5, लेकिन पिछली वाली प्रोसेस में से ना थोड़ा सा चेंज करना है। पिछले क्या कर रहे थे हम, पिछले हम यहां से सब्ट्रैक्ट कर रहे थे या यहां से ऐड कर रहे थे इस साइन के अकॉर्डिंगली, ठीक है ना। लेकिन यहां क्या करना है, यहां आपको एक नंबर फिक्स है 25, 25 में से ही अगर सब्ट्रैक्ट करना है तो करेंगे, ऐड करना है तो करेंगे। इसमें से मैंने 5 को सब्ट्रैक्ट किया क्योंकि ये 50 से कम है, तो आंसर कितना आया 20, 25। यही आपका आंसर है। हो सकता है कि आप 46 का ले लो, ये कितना कम है, 4 कम है, तो आपको पता है जो जितना कम है उतने का मुझे स्क्वायर लेना है। ये कितना हो जाएगा भाई 16। बात क्लियर हुई। अब 25 में से 4 घटाओगे तो कितना आ जाएगा 21। बात क्लियर हुई। तो 52 का स्क्वायर आपको निकालना है। 52 का स्क्वायर यानी ये कितना ज़्यादा है 2, जो ज़्यादा है उतने का स्क्वायर कर दो। 2 का स्क्वायर कितना हो गया 4। ठीक है, इसके बाद में आपको पता है कि 2 डिजिट में लेना है तो 0 4 हो जाएगा। 25 में से दो हटा दो जोड़ना है तो ये कितना हो जाएगा 27। अरे समझ में आ रहा है ना? हाँ कर दिया करो अगर आ रहा है तो मैं समझ जाऊंगा कि जब बैठे बैठे आप समझ रहे हो तो हाँ हो रहा है। ये मत सोचो कि मैं दूर बैठा हूँ, आपके पास ही हूँ। ठीक है, इसके बाद में 57, 57 का स्क्वायर आप करोगे तो ये 7 ज़्यादा है तो कितना हो गया भाई 49, 7 का स्क्वायर हो गया 49, 25 में 7 जोड़ दो 32। बात क्लियर हुई। इसके बाद में नेक्स्ट एग्जाम्पल और देख लीजिए 62, तो 62 में ये कितना ज़्यादा है, 12। देखो 12 का स्क्वायर करोगे 144, तो ये 44 आ गया, 1 चला गया आपका कैरी, क्योंकि 3 डिजिट में नहीं लेंगे हम, 2 डिजिट में ही लेंगे। आपने जितने भी देखे हैं सब 2 डिजिट में हैं। अगर डिजिट सिंगल है तो मैं 0 लगा देता हूं, अगर डिजिट 3 में है तो मैं एक कैरी भेज देता हूं। बात समझ में आया? तो में से ही ऐड करना है या सब्ट्रैक्ट करना है। तो 25 और 12 37, एक कैरी का 38। बात यहां तक क्लियर हुई भाई, नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, आप इसको 75 तक ले जा सकते हो, इसको आप 75 तक ले जा सकते हो। 75 से आगे की प्रोसीजर 125 तक मैं ऑलरेडी आपके सामने डिस्कस कर चुका हूं पिछली वीडियो में। ठीक है, अगर आप इसको सपोज ले लेते हो 72, तो भाई ये 22 ज़्यादा है। ठीक है, तो 22 का कितना हो गया चार सौ चौरासी। चार सौ चौरासी में मैंने 84 यहाँ लिख दिया, 4 मेरा कैरी चला जाएगा। अब 25 में 22 ऐड करना है और 4 कैरी का जाना है, तो 51 हो जाएगा। 25 22 प्लस 4, ठीक है, 22 और 4 26 और 25 51। तो आपका आंसर कितना आ गया 5184। यहाँ तक बात समझ में आई। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ ये सारी चीज़ें आपकी समझ में आ गई 50 तक के। अब देखो मैंने क्या क्या आपको करा दिया, इस बात को समझिए। 50 के प्लस माइनस करा दिया जो 75 तक जाएगा, 75 से फिर 100 के माइनस और 125 तक 100 के प्लस तक करा दिया। तो लगभग लगभग ये सीरीज यहाँ तक आपकी कंप्लीट हुई। अब ऐसे ही मैं 200 के आसपास की भी बात करूंगा, 300 के आसपास की भी बात करूंगा, तो आप इसे नोट कर लीजिए। ओके, अब 2 डिजिट मैंने 50 वाले भी कर लिए हैं, 50 प्लस 50 माइनस, 2 डिजिट वाले यानी 2 डिजिट का कोई भी हो वो भी अभी हम थोड़ी देर में देख लेते हैं। और आज ये वीडियो हो सकता है कि थोड़ी छोटी हो क्योंकि टेक्निकल प्रॉब्लम आ रही है। ठीक है, चलिए देख लेते हैं। आ, अगर मैं एग्जाम्पल देखता हूं कि देखो इसके लिए सबसे पहले ना बेसिक चीज़ें समझो, पहले समझ लो। आपको 2-3 तरीके बताऊंगा जो आपके फ़ायदेमंद हो आप उसे देखना। देखो एक तो ये है कि अगर आप ए और बी अगर स्क्वायर ऐसे करते हो तो ये इस तरीके से कुछ लिखा जाता है, two A B B square. ये ए प्लस बी वाला फॉर्मूला नहीं है, लेकिन हाँ उससे मिलता जुलता ही है। बात समझ में आई ना? देखो अगर आप 26 का स्क्वायर करते हो तो देखो ये आपका ए है और ये बी है, जैसे आपके लिखे हुए हैं, ए इधर लिखा हुआ है तो ए स्क्वायर इधर ही था, बी इधर लिखा हुआ है तो बी स्क्वायर इधर ही था। अब देखो 6 का स्क्वायर करोगे तो 36 आ जाएगा और 36 का 6 यहाँ लिख दोगे, 3 आपका कैरी चला जाएगा। इसके बाद में फिर two A B, two A B का मतलब है छः दूनी बारह और बारह का डबल किया तो ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर में 3 कैरी भी ऐड होगा तो ये कितना हो जाएगा 27, ये लिख दिया। फिर अब कैरी कितना बचा 2, अब क्या है ए स्क्वायर, ए का स्क्वायर मतलब 2 का स्क्वायर, 2 का स्क्वायर कितना होता है 4, 2 का स्क्वायर कितना होता है 4 और 2 कैरी था तो ये कितना हो गया 6, ये मेरा आंसर आ गया। इसके बाद में 52 या 52 का स्क्वायर, देखो 2 का स्क्वायर 4, कोई कैरी नहीं, इस वाली डिजिट का स्क्वायर। इसके बाद टू ए बी, फाइव टू ज़ा टेन और इसका भी डबल ट्वेंटी, ट्वेंटी का क्या हो जाएगा 0, बात क्लियर हुई। कैरी कितना चला जाएगा 2। इसके बाद 5 का स्क्वायर करोगे 25, देखो ए का स्क्वायर यानी 5 का स्क्वायर करोगे 25 और 2 ऐड कर दोगे तो कितना आ जाएगा 27। बात यहां तक क्लियर हुई। नेक्स्ट आ जाते हैं 68, देखो इस वाली साइड का स्क्वायर, 8 का स्क्वायर यानी 64, 8 का स्क्वायर कितना होता है 64, 64 में आपने 4 लिख दिया, 6 का आपका क्या चला जाएगा कैरी। इसके बाद में इन दोनों का मल्टीप्लाई 48, उसका भी डबल 96, 96 में 6 और ऐड कर दो 102, 102 का 2 लिख दिया आपने, बचा कितना 10। देन आफ्टर 6 का स्क्वायर करोगे तो कितना आया 36 और 10 कितना हो जाएगा 46। ये आपका आंसर आ गया। अच्छा, इसके बाद में मैं एक बार फिर से बता देता हूं, इसे रिपीट कर देता हूं। 8 का स्क्वायर कितना आया 64, 4 मैंने लिख दिया, 6 मेरा कैरी चला गया, 6 का 8 में मल्टीप्लाई किया 48, इसका डबल किया तो 48 दूनी होता है 96, 96 में 6 जोड़ दिया तो 102, 102 का यहाँ 2 लिख दिया, 10 कैरी चला गया। 6 का स्क्वायर, 6 का स्क्वायर कितना हो गया 36, और 36 में 4 आप, अ, 36 में आपने 10 ऐड कर दिया तो कितना हो जाएगा 46। अच्छा, अब ये एक मेथड ये था, इसी के लिए एक मेथड और है, उस मेथड को भी देखिए। वो मेथड क्या है, देखो मैं इन्हीं को लिख रहा हूं, मैं इन्हीं को लिख रहा हूं, ठीक है। अगर आप इसको देखते हो, मैं यहां पहले लिख देता हूं 26, ठीक है, इसका स्क्वायर। देखो पहले 2 का स्क्वायर लिख दो, इसका स्क्वायर लिख दो, अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करो, छः दूनी बारह, बारह का दुगना कितना होता है चौबीस, चौबीस आप इधर से यूनिट डिजिट को छोड़ के लिख दो, चौबीस मैंने यहां से लिख दिया, एक डिजिट छोड़ के लिख दिया। आंसर कितना आ गया, ये तो छः हो गया, चार और तीन ये सात हो गया, चार और दो छः हो गया। आप ऐसे भी लिख सकते हो। देखो लिखने के तरीके आप कैसे लिख पाते हो। इसके बाद में मैटर मैं 52 वाले के लिए यूज करता हूं। तो देखो 2 का स्क्वायर कितना होता है 4, तो आप डबल डिजिट में लिखेंगे तो जीरो फोर हो गया। अब 5 का कितना होता है 25। अब आप इन दोनों का डबल मल्टीप्लाई करके डबल करो, ये वाला पार्ट देखो ना, बी स्क्वायर मैंने इधर लिख दिया, ए स्क्वायर मैंने यहां लिख दिया। अब इन दोनों का जो बीच वाला पार्ट था वो यूनिट डिजिट छोड़ के मुझे ऐड करना है। तो पांच दूनी दस दूनी बीस, बीस मैंने यहां लिख दिया एक डिजिट छोड़ के, तो ये चार आ गया, ये जीरो ही रहा, ये सात आ गया, ये टू हो गया। तो ये बात आपकी समझ में आई, यहां तक क्लियर हुआ। 68 वाले को भी इसी मेथड से करते हैं। तो 8 का स्क्वायर कितना हो गया 64, 6 का स्क्वायर कितना हो गया 36, डबल डबल डिजिट में है, डबल डबल में ही लिख दिया है, ठीक है। अब देखो इन दोनों का मल्टीप्लाई करो, आठ छक्के अड़तालीस, अड़तालीस का डबल कितना होता है छियानवे, इधर से एक प्लेस छोड़ना है। अब यहां देखो, यहां 4 आ गया, 6 और 6 12 का 2 आ गया, 9 और 6 15 का 5 और एक कैरी यानी 16 का 6 आ गया, 3 और 1 4 आ गया। तो यही अभी थोड़ी देर पहले हमारा आंसर था जो मैच हो गया आपका, ठीक है। चलिए इसके, इसको नोट कर लीजिए और मैं उम्मीद करता हूं कि डबल डिजिट का आप कोई भी आप सॉल्व कर पाएंगे। इसके बाद में मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ, ठीक है। यहाँ तक का आप करिए और अभी जल्दी ही मैं एक दो दिन में बेसिक कैलकुलेशन का ये पार्ट तो अपना अलग चलता रहेगा, अर्थमेटिक और एडवांस का पोर्शन भी शुरू करूंगा, बैंक वाले स्टूडेंट्स के लिए डीआई भी शुरू होगा, लेकिन उससे पहले मैं कुछ अर्थमेटिक के चैप्टर कराऊंगा। एडवांस साथ के साथ चलता रहेगा। कोशिश ये रहेगी 2 से 3 वीडियोस आपको पर डे मिलती रहें, ठीक है ना। और आप चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें यदि आपको लगता है कि ये हेल्पफुल हो सकता है, ठीक है। Okay, thank you class.